विरिश्चिक राश्यवालों, आप सभी का जोतिश के इस बेहधी खास और आपके जीवन से जुड़े हुए कार्यक्रम में बहुत-बहुत स्वागत है। हृदय से अभिनंदन है। प्यारे दोस्तों, आपको अपने वश में कर चुकी है। इस नाम की औरत और आपको इन बातों का एहसास तक नहीं है। भनक तक नहीं है कि आपके साथ चल क्या रहा है। बस आपको तो एक ही बात का एहसास है कि आपके जीवन में लगातार परेशानियां पर परेशानियां आती चली जा रही हैं। और आप उन परेशानीयों के हल निकाल नहीं पा रहे हैं। ये ओरत आपको कभी भी खुश देखना नहीं चाहती है। आपके उपर तरह तरह की क्रियायं करती रहती है। आपकी खुशीों को हमेशा नजर लगाती रहती है। और अब तो इस ओरत ने हदें पार कर दी हैं और आपके उपरी कैसी तांत्रिक क्रिया कर दी है जिससे आपका मन, आपका मस्तिष्क का बंधन हो चुका है। दूसरे शब्दों में कहें तो आप अब इस ओरत के वश में आ चुके हैं। आप यहां पर यह समझ ले कि वश में आना क्या होता है। इसका मतलब यह नहीं कि कोई किसी की गुलामी करने लगता है। इसका मतलब यह है कि बस आप जो फैसले लेंगे वह गलत साबित होंगे। या यूं कहें कि आप हमेशा गलत फैसले ही चुनेंगे। और हमेशा परेशानियों में ही भटकते रहेंगे। और यहीं से आपकी बरबादी की शुरुआत हो जाएगी। सब मामले में सबसे बुरी बात यह होगी कि आपको कभी इस बात का एहसास तक नहीं होगा, कि आपके उपर किसी ने किसी प्रकार की तांत्रिक क्रिया कर दी है या आप उपर किसी प्रकार का कोई बंधन किया गया है। आप तो हमेशा यही समझते रहेंगे कि आपके जीवन में जो भी परेशानियां आ रही हैं, जो भी कष्ट आ रहे हैं, वह भगवान की देन हैं. यह आपकी किस्मत खराब है या फिर भाग यह अभी आपके साथ नहीं है और ऐसा करते करते आपका पूरा जीवन गुजर क्योंकि इसमें होता यह है जातक को कभी भी असल स्थिती का एहसास नहीं हो पाता है, और उस स्थिती से बाहर निकलने की जातक कभी भी कोशिश नहीं कर पाता है, और एक जाल में हमेशा के लिए फ़स कर रह जाता है. कई लोगों को हमने अपने जीवन काल में देखा है कि वह हमेशा यह कहते रहते हैं कि जीवन में केवल और केवल कश्ट ही है जीवन तो नर्क के समान है खुशियों का एक पल भी कभी देखा नहीं है लेकिन जब उसे अच्छी तरह से बैठ कर चर्चा की जाए तो असल में उनके जीवन में इन सब चीजों की शुरुआत किसी न किसी पड़ाव पर हुई थी और वह पड़ाव था उनकी तरक्की का, उनके उद्धार का यानि जब उन्होंने काम्याबी का स्वाद चखा तब अचानक से कुछ ऐसा हुआ कि उनके जीवन में परेशानियों का आगमन हुआ और फिर यह सिलसिला लगातार चलता चला गया और बरबादी बढ़ती चली गई और आज स्थिती यह है कि वर्षों वर्ष बीत गए यह पूरा जीवन ही बीत गया लेकिन सुख का एक पल भी देखने को नहीं मिला तो इन भयानक स्थितियों की चर्चा हम इस ज्योतिश कार्यक्रम में करने जा रहे हैं आपको हम वह संकेत बताएं जिससे स्पष्ट तौर पर आपको यह अहसास हो जाएगा कि आप किसी के बस में हैं आपका बंधन हो चुका है और आपको हम एक बहुत ही शक्तिशाली उपाय बताएंगे एक क्रिया है जिसे आपको करना होगा और कुछ ही समय में आप उस बंधन को आसानी से तोड़ पाएंगे और जब आप उस बंधन को तोड़ेंगे तो आप कुछ ही दिनों में अपने जीवन में चमतकारी परिणाम महसूस करेंगे आप देखेंगे कि आप जीवन पूर्ण रूप से बदलता चला जा रहा है आपके देखते देखते ही सारी स्थितियां सम हो जाएंगे जीवन में खुशियों का आगमन हो जाएगा और आपका जीवन भी फूलों की बगिया के समान महकने लगेगा अब ऐसे में कुछ ऐसे पुत्र की और अधर्मी लोग होते हैं जिन्हें किसी भी बात पर भरोसा ही नहीं होता है लेकिन इसका परिणाम यह होता है कि जीवन भर कष्ट भोंकते रहते हैं किसी भी बात का भरोसा नहीं करते हैं और अंत में इसी तरह जीवन को समाप्त करके यहां से विदा हो जाते हैं लेकिन उन सब लोगों के लिए हमारे मन में केवल एक ही बात है जो हम आप से कहना चाहते हैं और श्री गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी इस बात को रामायन में कहा है कि सकल पदारत है जग माही कर्म हीन नर पावत ना ही इस संसार में सारी सुख है सारी सुविधाएं है वैभव और एश्वर्य है लेकिन कर्म हीन नर को यह कभी प्राप्त नहीं हो पाता अब यहां पर कर्म हीन से कहने का मतलब है एक तक की बेहनों और कुत्र की इनसान से है प्यारे दोस्तों जब भी कोई आपको किसी बात के बारे में बताता है तो जरूर कहीं न कहीं उस विचार में इस देश की सच्चाई तो अवश्य होती है तो आपको भी उस बारे में सोच लेने में कोई बुराई नहीं है प्यारे दोस्तों, तो हम आपसे बस यहीं चाहेंगे कि बिना किसी को तर्क के ईश्वर का ध्यान करते हुए सच्चे मन से आप इस जोतिश कारिक्रम को पूरा देखें और आप हमारे द्वारा बताई गई बातों को अपने जीवन में उतारने की कोशिश करें समझने की कोशिश करें यदि संकेत आपको समझ में आये दिखाई दें तो आप हमारे द्वारा बताए गए उपाय को, प्रिया को भी आजमा ले प्यारे दोस्तों, प्रिया करने में आपका एक भी रुपया खर्चा नहीं होगा, बस आपकी मेहनत लगेगी और यदि आपका बंधन किया गया है, किसी भी प्रकार का तो वह कट जाएगा, आपका ज जीवन में उतारना है, या प्यारे दोस्तों, चलिए, बिना समय गवाएं आज की इस ज्योतिश कार्यक्रम को प्रारंब करते हैं, लेकिन ज्योतिश कार्यक्रम को प्रारंब करने से पहले, आपसे एक निवेदन है, कि कॉमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ, जयमा संतो संतोशी अवश्य लिखें. माता की प्रेम और आशीरवाद की और कृपा की किस जीव जन्तु को आवश्यक्ता नहीं है, हमें भी है. आपको भी है, तो बस सच्चे मन और भाव से बिलकुल एक, एक बच्चे की तरह है, जो रोते हुए हुए अपनी मां से उसकी कृपा और हर की भीख मांगता है, ऐसे ही बस आपको भी जैमा संतोशी रक्षा करो लिख दे, निश्चित तोर पर माता आपके उपर कृपा करेंगे, अपना आशीरवाद आपको देंगे, आपका जीवन सुन्दर हो जाएगा. प्यारे दोस्तों, इसी के साथ साथ प्यारे दोस्तों, हमें बहुत ही अच्छा लगेगा. प्यारे दोस्तों, प्यारे दोस्तों, जो बातें हम अब आपको बताने जा रहे हैं, ये बातें हम यूही नहीं आपसे कह रहे हैं इन बातों के, बहुत मजबूत आधार है. सबसे पहला आधार ये है कि आपकी राश्य पूरे राश्य चक्र में एक मात्र सी राश्य है, जिससे लोग अकसर जलते हैं. हमेशा. जल्दी हाँ, प्यारे, दोस्तों. ऐसा हमेशा देखा गया है, कि चाहे जातक अमीर हो या गरीब हो, चाहे जातक किसी भी स्थिती में हो, चाहे कम ग्ञानी हो या अधिक ग्ञानी हो, इससे बड़ी बात यह है कि आप हमेशा नपातुल्ला व्यवहार करते हैं और अपने सम्मान ही लोगों के साथ उठते बैठते हैं इसकी वजह यह है कि आपको हमेशा ऐसा लगता है कि आप आज भले ही परेशानियों से जूँज रहे हैं आज भले ही आप समाज में निचले स सम्मान का अपनी इज़त का बहुत खयाल रहता है और आप लोग उसे फिजूल की बातें नहीं करते हैं गपे नहीं आते हैं हरी के सामने मदद के लिए भीक नहीं मानते हैं बस इनहीं सब बातों से यानि कि आपकी चाल ढाल तौर तरीके बात करने का लहजा कुछ इस प्र की जलन इस हद तक बढ़ जाती है फिर लोग आपकी काम्याबी देख नहीं सकते उनके सीने पर सांप लोटने लगते हैं और फिर लोग तरह तरह की क्रियाएं करने लगे हैं जैसा जिसको बन पड़ता है वैसा प्रयास करता है आपको पीछे खींचने का नीचे गिराने का कई बार लोग काम्याबी हो जाते हैं इसका कारण भी आप स्वयम ही है जहां आप अपने आत्म सम्मान को बहुत महत्व देते हैं आप स्वभाव से बहुत भोले भाले हैं आप लोगों की चिकनी चुपडी बातों में तुरंत आ जाते हैं लोग जहां प्रेम से दो बातें बोलेंगे, आप तुरंत उनके लिए अपने दिल के दर्वाजे खोल देते हैं अपने दिल की राज बता देते हैं हर एक सुख दुख में उन्हें शामिल कर लेते हैं बाद में होता है यह है कि लोग इसका फाइदा उठा लेते हैं और आपकी कमजोरी पर हमला करते हैं जी हाँ प्यारे दोस्तों हम जो भी बातें आपको बता रहे हैं उन्हें आप अपने जीवन में मिला कर देखिए एक बार आपके चरित्र पर पूरी तरह से फिट बैठती है प्यारे दोस्तों की हमने आपकी राश्य के उपर गहराई से अध्ययन किया है अब आपके जीवन की तीन कड़वी सच्चाई हैं जिन्हें भी हम आपको बता दें इससे आपको यकीन होगा कि आपके बारे में जो हम आपको बताने जा रहे हैं हर एक बातें सच है, सत्य हैं और आप उन पर कार्य करना चाहिए पहला कि आपको हमेशा अपनों से धोखा प्राप्थ होगा प्यारे दोस्तों आप जिस पर भी भरोसा करेंगे तुरंत धोखा मिलेगा आज नहीं तो कल लोग आपको, आपके साथ जालसाजी करेंगे, धोखे बाजी करेंगे ये आपके जीवन की पहली कड़वी सच्चाई है दूसरी, आपको काम्याबी बहुत मेहनत के बाद, गहरे संगर्ष के बाद, घर के बाद ही प्राप्थ होगी आसानी से सफलता आपको किसी भी कीमत पर प्राप्थ नहीं होगी और तीसरी कड़वी सच्चाई है प्यारे दोस्तों, यह है कि आप बाहर से दुनिया को सक्त होने का दिखावा करते हैं आप ऐसा दिखाते हैं कि आप बहुत कठोर हैं, मजबूत हैं आप किसी की परवाह नहीं हैं, आप किसी के बारे में नहीं सोचते हैं लेकिन अंदर से आप इसके ठीक उलट हैं, आपको अंदर से डर भी महसूस होता है अब इसको लेकर अपने काम धंधे को लेकर अपने जीवन को लेकर अंदर ही अंदर आपको डर भी महसूस होता है और आप हर एक को हद से ज्यादा प्रेम करते हैं जो आप से जुड़े हुए हैं लेकिन आप दिखाना नहीं चाहते हैं क्योंकि आपको इसके लिए भी डर है कि जहां आपने प्रेम दिखाया वही आपको धोखा भी प्राप्त होगा। यानि कि आपका दिल अंदर से इतना कोमल और मुलायम है लेकिन खोल यानि स्वभाव की कठोर और सख्त है। इस बात से लोग अक्सर आपके व्यक्तित्व का उल्टा अंदाजा लगा लेते हैं। आप जैसे अंदर से है नहीं, लोग अक्सर आपको वैसा ही बाहर से समझते हैं। अब इस बात का प्रमाण यहां से आप देख लीजिए कि आप दान धर्म तो खूब करते हैं, लेकिन किसी को जाहिर नहीं होने देते गुप्त रूप से करते हैं। इस वजह से लोग आपको जरूर समझ लेते हैं, कठोर हिर्दय का समझ लेते हैं। ठीक इसी प्रकार आप ईश्वर में आस्था तो रखते हैं, लेकिन आप दिखा भी बाजी नहीं करते हैं, नौटंकी बाजी नहीं करते हैं। इस वजह से लोग आपको कम धार्मिक समझते हैं और जिद्धी और कठोर स्वभाव का भी समझ लेते हैं। दोस्त तो यह तो बात है कि आपके अपने जीवन के बारे में आपके अपने व्यक्तित्व के बारे में यहां से आपको इस बात का अंदाजा लग जाएगा कि अब हम आपको बता नहीं जा रही हैं। चैनी का एहसास रहेगा। आपको कहीं भी आराम नहीं मिलेगा। दोस्त हो चाहे घर हो चाहे बाहर होगा। आपको अक्सर अंदर ही अंदर किसी बात का भय लगा रहेगा। कुछ अन्होनी की आशंका लगी रहेगी। रात को आपको नींद भी नहीं आएगी और यदि नींद आएगी भी तो बहुत जल्दी तूट जाएगी। और नींद तूटने का समय अक्सर ग्यारहाओ से एक महान के बीच का होगा। जिन प्यारे दोस्तों इसे पितरों का समय भी कहते हैं। लेकिन यदि किसी प्रकार का बंधन आपकी पर किया गया है। अभी आपकी नींद ग्यारहाओ से एक बाउस के बीच अक्सर तूट जाया करेगी। आप इसे पितरों के द्वारा दिया गया संकेत समझ सकते हैं तो आप मिलाई अपने जीवन में कि आपके साथ ऐसा होता है कि नहीं दूसरा संकेत कि आपका आपके अपने कामकाज से रूची कम होने लगेगी। जहां प्यारे दोस्तों चाहे आप व्यापार करते हैं चाहे आप नौकरी करते हैं आपको अपना व्यापार अपनी नौकरी अपना काम धंधा सब खराब लगने लगेगा। बेकार लगने लगेगा। एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि आपको अपने खुद के काम से ही अरु प्यारे दोस्तों, आपको खुशी का कभी एहसास हो नहीं पाएगा ही, माहौल कैसा भी हो, आपको हमेशा बुरा लगता रहेगा, चिड़ चिड़ापन लगता रहेगा, आपका घर में माहौल कुछ नकारात्मक सा हो जाएगा, खासतोर से तब जब आप घर के अंदर प्रवेश करेंगे, घर का माहौल गती उर्जा अचानक से बदल जाएगी, माह की स्वयम की आपके घर के बड़े बुजर्गों से रिलीज हो जाएगा, विवाध हो जाएगा और उनके साथ आपके संबंध मधुर रह नहीं सकते, किसी भी हालत में अब सुनिये पुखता संकेत, यानि कि यह स्पष्ट संकेत हैं और बड़े संकेत हैं, सबसे पहला संग दूसरा संदेश की आपका सिर भारी रहने लगेगा, प्यारे दोस्तों आपको अकसर सिर दर्ध होगा और सिर पर ऐसा लगेगा जैसे की कोई भजन सा रखा है, तीसरा आपकी याद दाश्त कमजोर हो जाएगी, छोटी छोटी बातें भी आप अकसर भूल जाएगे, अब एक और बड़ा संकेत है, इसे भी ध्यान से समझिए कि वंदन किया गया है, आपकी बुद्धिका तो होगा, ये पहले आप जिससे प्रेम करते थे, अब आपको उससे चिड़ होने लगेगी, गुस्सा आने लगेगा और धीरे धीरे यह गुस्सा और फिर नफरत में बदल नहीं लगेगा और जहां पहले आप जिन लोगों की संगत पसंद नहीं किया करते थे, उन लोगों की संगत अब आपको अच्छी लगने लगेगी, यानि कि अब आप नकारात्मकता की तरफ जा रहे हैं और सकारात्मक लोगों से, सकारात्मक चीजों और बातों से, आपको चिड़ होने लगी है, ये बहुत बड़ा संकेत है, प्यारे दोस्तों, कुल मिला कर बात की जाए, तो आपकी बुद्धी काम करना बंद कर देगी, आप हमेशा सुध बुद्ध खो ऐसी स्थिती में रहेंगे, किंकरतव विमूर हम की स्थिती में रहेंगे, आपको ना तो प्रोध करने लगेंगे, कभी आप प्रेम करने लगेंगे, आपको समझना लोगों को बहुत मुश्किल हो जाएगा, इसलिए लोग आपसे कटने लगेंगे, आपसे दूर होने लगे, तो ये सब समस्याएं जो है, ये शुरुवात में बहुत हलकी दिखाई देती है, तो फिर इन पर नियंत्रन करपाना भी मुश्किल हो जाता है, और फिर इनके विनाशकारी प्रभाव से बचपाना भी लगभग असंभव होता है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, ये काली तेरी आँखें होती हैं, जिन्हें काली तांत्रिक क्रियाएं कहा जाता है, और इनकी क बाट कर सकते हैं लेकिन जब हद से ज्यादा बढ़ जाए यह समस्या नकारात्मक्ता आपको हद से ज्यादा घर ले तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है तो वह इन संकेतों को मिलाईए आपके जीवन में यदि इनमें से कुछ संकेत भी दिखाई देते हैं तो आप हम जो आ प्रकार के बंधन कि यह बहुत बड़ी बात है, जो आप ध्यान से सुनिए, कि बंधन कोई ऐसा नहीं, कि केवल आप कहीं किया गया है, आपके घर का बंधन हो सकता है, आपका बुद्धी का बंधन, आपकी लक्षमी का बंधन, आपके व्यापार, काम, धंधे, नौकरी, हर एक तीज का बंधन किया जा सकता है, और बंधन करने के लिए कोई बड़ा प्रयोग नहीं करना है, प्यारे दोस्तों, छोटी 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 चीजों से, आपके एक बाल से बंधन किया जा सकता है, आपको छोटी सी कोई चीज खाने के लिए दी जा सकती है, उससे बंधन कि किया जा सकता है। यहां तक कि आप जहां खड़े थे, उस जगह की मिट्टी का प्रयोग करके भी बंधन किया जा सकता है। और बंधन इतने शक्तिशाली होते हैं कि जीवन को समाप्त करने की शक्ति रखते हैं, तो इन्हें आप बिल्कुल भी हलके में ना ले। अब बात करते हैं। इन बंधनों को काटने की क्रिया के बारे में इन बंधनों को मुक्त करने की कौन सी विशेश क्रिया है। हम किसी भी तांत्रिक क्रिया को काटने के लिए किसी अन्य तांत्रिक क्रिया का प्रयोग करने के बारे में कभी किसी को नहीं बताते हैं। जो दोस को जो उपाय बताएंगे वह पूर्ण साथियों को उपाय होंगे लेकिन इनसे आपकी तांत्रिक क्रिया अवश्य जाएगी समय अवश्य लगेगा हो सकता है पचीस दस दिन लगे लेकिन आपको राहत अवश्य प्राप्त होगी फिर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की न लेकिन दूसरा जहर शरीर में ठहर जाएगा तो यहां पर वैसा ही कुछ मामला है यहां पर आप ध्यान से समझ गए कि हम जिस तांत्रिक रिया को काटने की बात कर रही हैं उसके बदले में हम कोई अन्य तांत्रिक क्रिया करने के बारे में नहीं बोल रहे हैं हम यहां पर चुशा पर आपको सात्वी क्रिया के बारे में बता रहे हैं अब एक और खास बात इस जिस इंसान की बुद्धी का बंधन पहले से ही किया जा चुका है वह इंसान तो कभी खुझ से इसी विक्लिया को करेगा ही नहीं किसी भी धार्मिक कार्य में उसकी रुचि नहीं रहे हो, परिवार जन हो, कोई भी हो, श्री प्रकार का रिष्टेदार हो, वह इस क्रिया को करेगा, तो सबसे पहली चिडिया यह है कि एक नीमबू आपको लेना है, और शनिवार के दिन यह क्रिया आपको करनी है, अब उसने आपको रात्रि को ग्याराहा और बारहा बजे के आपको साथ लोंगे लगानी है, या प्यारे दोस्तों लौंग साबुत होनी चाहिए, फूल वाली होनी चाहिए, बिना फूल वाली लौंग नहीं है, इस क्रिया से किसी भी प्रकार का बंधन हो, वह तुरंथ कमजोर पढ़ जाएगा, कटेगा नहीं कमजोर पढ़ तो यह जो क्रिया है इसे ध्यान से समझे, निम्बू आपको एक लेना है और इस निम्बू में आपको साथ लॉंडे लगानी है और रात्री को ग्यारहा से बारहस के बीच उस इनसान के सिर के उपर से उल्टा उतारना है या फिर ना है, उल्टा फिरेंगे, साथ बार फिरें है बस आपको इतना करना है मुड़कर पीछे नहीं देखना है Oooh वापश जाना नहीं है देखना नहीं है सीधे अपने घर आ जाना है और अपने हाथ पैर मुः धोकर चुप चाप आकर सो जाना है अब जिस व्यक्ति का बंधन हुआ वही व्यक्ति आराम कर रहा होगा, सो रहा होगा, उसे कुछ पता भी नहीं चलेगा, लेकिन अगले ही दिन से उसके स्वभाव में आप परिवर्तन महसूस करेंगे, क्योंकि बंधन कमजोर हो चुका है, यह प्यारे दोस्तों, अब शुरुआत होगी, ग्यारह दिन की क्रिया की, जिससे यह बंधन पूर्ण रूप से कट जाएगा, समाप्त हो जाएगा, या दोस्त लोग महनत तो आपको करनी पड़ेगी, बिना महनत के किसी भी प्रकार के परिणाम प्राप्त नहीं होंगे, तो अब क्या है, क्रिपया इसे ध्यान से सुनिए, आपको हनुमान जी क की शरण में जाना होगा, आपको रात्री के समय एक सरसों के तेल का दीपक जलाना है, अब रात्री से हमारा यह मतलब है, नौ बाउन बजे की आज, नौ बाउन बजे के आसपास आप अपने घर में ही करेंगे, यह क्रिया ध्यान से सुनना, आप तो अब रात्री को नौ है आपको एक सरसों के तेल का दीपक जलाना है, या प्यारे दोस्तों और हनुमान चालीसा का पाठ करना है, अब हनुमान चालीसा का पाठ आप करेंगे, साथ बार और साथ बार हनुमान चालीसा का पाठ करते समय आप एक छोटे से तांबे के कलश में या फिर एक छोटे से त पात्र में थोड़ा सा जल रखेंगे तो थोड़ा सा जल और हर बार जब आपका पाठ समाप्त होगा तो आप उस जल में थोड़ा सा भूख मारेंगे। साथ बार आपको पाठ करना है, साथ बार ही आपको फूख मारना है। इससे यह जल अभिमंत्रित हो जाएगा। हनुमान जी की शक्ति से किसी भी प्रकार की नकारात्मक तांत्रिक क्रिया की काट केवल और केवल माता काली के पास है या फिर हनुमान जी के पास है। सबसे जल्दी राहत केवल इन्ही की पूजा पाठ से मिलती है। बाकी सबसे भी मिलती है लेकिन उनसे काफी देर में तो ध्यान से सुनिए, आपको करना क्या है अब, आपको संभाल कर रखना है और जिस व्यक्ति की बुद्धी का बंधन हो चुका है, जो व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति के काबू में है, यंतरन में है, आपको यह जल उसे कि यहक्रिया शुरू हो जाएगी ग्यारा दिनों तक लगातार यहक्रिया चलेगी और आप देखेंगे कि दिन प्रती दिन उस इंसान का स्वभाव साध्रण उतर जाएगा, कोई व्यक्ति सकार आतमक हो जाएगा और फिर उस व्यक्ति को आप प्रेरित करें, उस व्यक्ति को आप मंदिर ले जाने की कोशिश करें हनुमान जी की पूजा पाठ करवाने की कोशिश करें धीरे धीरे भाई इंसान पहले तो नहीं मानेगा लेकिन बाद में धीरे धीरे वह इंसान अंदर भी जाएगा हनुमान जी की पूजा पाठ भी करेगा चालीसा भी करेगा और धीरे-धीरे सारे बंधनों से मुक्त हो जाएगा अब जैसा कि जोतिश कार्यक्रम समाप्ति की ओर हम बढ़ रहे हैं तो हम आपको बता दें कि वह कौन सी महिला है जिसने आपके ऊपर यह तांत्रिक क्रिया की है अनंत्रिया की पहचान उसकी कार्ड उसकी क्रिया सब कुछ हमने आपको बता दिया है इस जोतिश कार्यक्रम में भरपूर ज्यान दे दिया है आप इसे उपयोग करें बदलाव स्वयम महसूस करेंगे प्यारे दोस्तों उस औरत की राशिव रिष्चिक है और उसके नाम का पहला अक्षर जा है आप बस इसे ध्यान से समझिए और पहचानने की कोशिश करिए हो सकता है कि यह महिला आपके घर के आसपास ही कहीं है आपके परिवार में आपके जीवन में किसी न किसी प्रकार से इस महिला का हस्तक्षेप अवश्य है इसी के साथ साथ आज की इस ज्योतिश कार्यक्रम को विराम देते हैं कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जय मा संतोशी अवश्य लिखे जय बजरंग बली अवश्य अवश्य लिखे हैं माता संतोशी और पवन पुत्र हनुमान आपके जीवन में पूर्ण रूप से कृपा करेंगे आशीरवाद देंगे आपका जीवन बदल जाएगा मिलते हैं अगले ज्यान वर्धक जयोतिश कार्यक्रम में तब तक के लिए धन्यवाद आपके कोई भी प्रश्न हो कमेंट करके पूछे हम आपके प्रश्नों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे जय माता की